नमस्कार आप देख रहे हैं नेक्स्ट टू नाइन यूज वागत है आप सभी का दर्श को एक बाफर से हमारे चैनल में जैसा कि आप जानते ही है इस वक्त दिलिव साहब को लेकर चिंता लोगों की काफी बड़ी है जी हाँ रिपोर्ट ये आई है कि दिलिव साहब की अच्छानक तवियत बिगरी जो नीमोनिया पेशिंट रह चुके हैं जिन्हें पहले भी सर्जरी अमत की करानी पड़ी थी कभी इंट स्टाइन के इशूस से जो शुके हैं दिलिव साहब तो कभी पहले लंग इंफेक्शन से जो शुके हैं दिलिव साहब एक बफर से सास लेने में उन्हें दिक्कत हुई जिसके कारण सीधा उन्हीं हॉस्पिटल में भर्ती किया गया है तो दिलिव साहब को कि इस हॉस्पिटल में भर्ती किया गया है आखिर क्या ऐसी कारण थी जिसकी बजह से उन्हें सीधा हॉस्पिटल रवाना होना पड़ा पत्नी साइरा बानू दिलिव साहग की सेहत को लेकर क्या कह रही है 98 वर्षिये दिलिव साहग कोविट किस क्राइसिस में क्यूं हॉस्पिटल में भरती होने पर मजबूर हुए उनकी ये जो हालत है इस पर पूरी रिपोर्ट हम आपको देंगे उसलिव काफी समय से दिलिव साहग काफी जादा बिमार रहे हैं उस पर क्या कहना है फिलहाल आई खबरों का और उनकी दिलिव साहग की पत्नी साइरा बानू का सेहत को लेकर चलिए जाते हैं हमारे खास रिपोर्ट के जरीए विटेरियन एक्टर दिलिव साहग की अचानक बिगडी तबियत को लेकर खबर आई है जो हम आपको देना चाहेंगे हमार इस रिपोर्ट में बताना चाहेंगे विटेरियन एक्टर दिलिव साहग की सेहत को लेकर जो खबर है काफी जादा चिंता जनक है जी हाँ 99 साल के है दिलिप साहब और दिलिप साहब की सेहत को लेकर खबराई है कि उन्हें फिर से हॉस्पिटल में भरती किया गया है क्योंकि हालत उनकी अचानक से नाजुक हुई है जी हाँ लॉंग प्रोलॉंग डिजीज से जुज रहें दिलिप साहब जिन्होंने कई बार सरजरी कराई कभी उन्हें निमोनिय की वजह से कमजोर होने पड़ हॉस्पिटलाइज होना पड़ा था कोविर की वजह से उन्हें सिक्योर रखा गया था कुछ टाइम पहले भी दिलिप साहब को रूटीन चेक अप के लिए हॉस्पिटल में भरती कराया गया था सोशल मीडिया पर दिलिप साहब अपनी सेहत को लेकर अक्सर ही जानकारी देते हैं आज हम आपको बता दें कि दिलिप साहब को लेकर खबर आई है कि इस वक्त उनकी सिहत अचानक जो बिगड़ गई है इस कारण से फैन्स काफी चलते थे क्योंकि विटेरिन अक्टर दिलिप साहब को सास लेने की दिक्कत के कारण हॉस्पिटल में भरती कराया गया है जी हाँ आपको बता दें सास रिपोर्ट में तो हम आपको जानकाई देना चाहेंगे सास लेने में दिक्कत होने के कारण सास लेने की दिक्कत दिलिप साहब को कई बार पहले भी हुई है लेकिन complaint जो breathlessness की वजह से दिलिप साहब को हॉस्पिटल में भरती कराय गया है इस complaint की वजह से परिवार काफी चिंतित है क्योंकि अंठानवी क्यूमर में उनका फिर से hospitalized होना काफी चिंता जनक है अगर माने खबरों की तो मुंबई के हिंदुजा होस्पिटल में दिलिप साहब को भरती किया गया है इससे पहले रूटीन चेक अप के लिए पिछले महीने गये थे दिलिप साहब और उन्हें कोविड फ्री होस्पिटल में रखा गया था treatment के लिए दिलिप साहब को अच्छ होस्पिटल जो की मुंबई का बहुत नामी अस्पिटान है वहाँ पर दिलिप साहब को treatment के लिए बढ़ती कराए गया है और ये भी रिपोर्ट आई है कि पिछले कुछ दिनों से उन्हें लगतार ही सास लेने में दिक्कत थी ये उनकी पतनी सायरा बानो का statement है कि पिछले क कुछ दिनों से लगतार ही सास लेने में दिलिप साहब को काफी तकलीफ हो रही थी जिसके कारण उन्हें काफी जादा घर पर रहने में मुश्किल आ रही थी वैसे तो चल भी नहीं पाते हैं दिलिप साहब वो अपने कमरे से सिर्फ हाल तक ही चल कर जाते हैं इतने सालों स वो खर्म्रे में ही कैद रह रहे हैं और दो साल से कोवीड क्राइसिस के कारण वो और भी जादा घर में बंद रह चुके हैं और ऐसे में दिलिप साहब को पीडियों अंदिजों हस्टिल में जब एडमिट किया गया है तो उनकी पतनी साइरा ने कहा है कि लगतार तबियत बि पीरो रहें दिलिप साहब की अचानक हेल्थ खराब होने की वज़ह से फैंस ही नहीं बलकि उनके रिष्टदार परिवार वाले ही बहुत चिंते थें मिते साल दिलिप साहब के दो चोटे भाई असलम साहब और एहसान साहब दोनों का ही नधन हो गया था तो हम आपको जानकाई देना चाहेंगे सोशल मीडिया पर हर जगा दिलिप साहब की सेहत को लेकर चिंता बढ़ गई है दिलिप साहब की पोश्ट है जो काफी जादा तकलीब दे सामने आये हैं मैंने नहीं बोला ये सब बंद कर ये सब एभाई ये बात थे दिलिप साहब कोंट्रवर्शी से घिरा है केस को लेकर घिरा है आज हम आपको बताना चाहेंगे दिलिप साहब जिनका ट्रीटमेंट पीते कुछ टाइम से घर पर ही रोह रहा था अब उन्हें मुंबई में डॉक्टर की टीम की निगराने में हिंदुजा हॉस्पिटल में रखा गया है स साहरा उनके पतनी ने खुछ से ही उनके लिए बात की है वहीं आपको बता दे सोशल मीडिया पर दिलिप साहब को लेकर लगतार दुआएं आ रही हैं कि उन्हें जल से जल्द स्वस्त होने में टाइम ना लगे वो जल से जल्द वापस घर लोटे स्वस्त होकर वहीं आपक दिलिप साहब को लेकर तड़ा पुठी है उनका कहना है कि बस दुआएं कीजिए वो और कह रही है कि दुआएं कीजिए कि जल से जल्द दिलिप साहब को वो घर ले जा सके इसकी आप दुआएं करें दिलिप साहब को लेकर ये चिंता जाहिर की है दिलिप साहब के बारे म आपको बताना शाहेंगे हमारे इस खास रिपोर्ट में बहुत ही जादा चिंता जनक खबर ये भी है कि दिलिप साहब जो हैं बहुत ही जादा शान रहे हैं और ऐसे में इस उमर में उनका हर चीज कर ट्रीप्मिंट कराना आजसान नहीं है तो चलिए हम आपको हमारे इस कुछ सरजरी भी कराई है कुछ टाइम पहले जी हां उन्हें फूड पाइप के जरीए खाना दिया जा रहा था जब इन साल पहले उनका ट्रीटमेंट चला था हॉस्पिटल में और वो काफी जादा तकलीफ में रहे थे वहीं आपको ये भी जानकारी हम देना चाहेंगे हमार अभी तक पूरी तरह से वो ठीक नहीं हुए है और डॉक्टर उन्हें वापस घर भेजने की इजासत अभी तक नहीं दे पाए हैं जिसकारण परिवार बहुत चंते थे खासकर दिलिप साहब की पत्नी सायरा बानों क्योंकि दिलिप साहब को सांस लेने में दिक्कत पहले इस तरह नहीं हुए है और बार बार उन्हें अगर दिक्कत आती है तो उन्हें दिक्कत होगी क्योंकि उन्हें आईसियू में रखा जा सकता है लेकिन अब तक रिपोर्ट ये आई है कि उन्हें नॉर्मल ही रखा गया है आईसियू वार्ड में वो शिट हुए है या नहीं इसकी अब तक confirmation सायरा बानो ने नहीं भी है नेक्श नाइए उसम सत्रप्तिक रिपोर्ट तो दोस्तो ये था हमारा आज का special program दिलिप साहब को लेकर जी हाँ हमने आपको हमारे कास रिपोर्ट में दिलिप साहब के बारे में बताया उनकी सेहत के बारे में जानकारी दी है तो वहीं अब वक्त हो चला है आपसे बॉलिवूड अपडेट के साथ यहीं इजासत लेने का अगली बार फिर लॉटिंग के आपके बीच बॉलिवूड इंडस्री की टॉप 20 लेटेस्ट वारल खबर लेकर तब तक के लिए इंट्रेटेन्मिन की दुनिया के साथ आप बने रहें और ऐसी ही ही हर अपडेट के लिए जुड़े रहें और अपने फेवरेट ट्रेजडे केंग फर्स्टिफ खान यानि कि दिलिव साहब को दुआएं भेजे संदेश भेजे उनकी पसंद देदाफ मों से जुड़िए आपकी जो यादे हैं वो हमारी भी जिस्तिया साजा जरूर करें लेंगे आपसे इजासत देखते रहें नेक्ष्ट नाइन न्यूस नमस्कार